दोस्तो आज मैं आपको अपरात की जिस वारदात के बारे में बताने जा रहा हूं वो वारदात मॉडल टाउन दिल्ली में हुई थी तो चलिए दोस्तो जानते हैं इस वारदात के बारे में संजीब चोहान उत्तरी पस्चमी जिले के गाउं राजपुरा गुडमंडी में अपने परिवार के साथ रहते थे उनके परिवार में पत्नी कवीता के अलावा दो बेटिया और एक बेटा था आरजू उनकी दूसरे नमबर की बेटी थी बड़ी बेटी पायल पढ़ लिकर दिल्ली के ही एक निजी स्कूल में टीचर हो गई थी दूसरी बेटी आरजू दिल्ली विश्व इद्याले के लक्ष्मिवाई कॉलेज में बीए फाइनल येर में पढ़ रही थी वो कॉलेज बस से आती जाती थी कभी कभी वो अपनी सहेलियों के साथ कमला नगर मार्केट घूमने चली जाती थी एक दिन आरजू कॉलेज की एक दोस्त के साथ कमला नगर मार्केट घूमने गई थी तभी वहाँ उसकी मुलाकात नवीन खतरी से हो गई नवीन को वो पहले से जानती थी क्योंकि वो उसी के महले में रहता था लेकिन वो उसते कभी मिली नहीं थी नवीन भी राजपुरा गाओं के राजकुमार का बेटा था उस दिन रेस्टोरेंट में नवीन और आरजु की पहली बार बात हुई तो आरजु के खाने पीने का बिल नवीन नहीं चुकाया उस दोरान दोनों ने एक दूसरे को अपने फोन नमबर दे लिए ये करीब दो साल पहली की बात है पहली मुलाकात में ही आरजु नवीन को भा गई थी उससे नज़िक्या बढ़ाने के लिए वो उससे जब तक पोन करने लगा कभी कभी आरजु जैसे ही कॉलेज के लिए घर से निकल कर में रूड तक पहुँचती नवीन मोटरसाइकल लेकर आ जाता उसे अपनी मोटरसाइकल पर बैठाने के लिए कहता कि उसे लक्ष्मीबाई कॉलेज के सामने से होते वे करोन बाग जाना है तब आरजु उसकी मोटरसाइकल पर बैठ जाती इस तरह आरजु और नवीन के बीच दोस्ती हो गई जो बाद में प्यार में बदल गई इसके बाद वो अक्सर नवीन की मोटरसाइकल पर घूमने लगी नवीन भी उस पर खूब पैसे खर्च करने लगा था राजपुरा गाओ के कुछ लोगों ने आरजु को नवीन के साथ घूमते देखा तो इसकी चर्चा गाओ में वोने लगी इसका नतीजा ये निकला कि दोनों के ही घरवालों को उनके प्यार की जानकारी हो गई तब उन्होंने अपने अपने बच्चों को समझाने की खूशिस की लेकिन आरजु और रवीन अपनी प्यार की धुन में रमे रहे उनके बारे में लोग क्या कह रहे है इसकी उन्हें परवा नहीं थी उन्होंने मिलने में अब एतियाद बरत्नी सुरू कर दी थी प्यार कर लिया साथ जीने की कसे भी खाली लेकिन इस बात पर गौर नहीं किया कि वे एकी महले में रहते है जिसकी वज़े से साधी होना संभव है गाओं के रिष्टे से एक तरह से वे भाई बहन लगते थे अगर ये बात वे पहले सोच लेते तो उनकी महबत परवान ना चड़ती संजीव चोहान को लगा कि नवीन ने ही उनकी बेटी को बहका कर अपने जाल में फसा लिया है इसी लिए उन्होंने पोन करके नवीन के घरवालों से सिकायत की इसके बाद नवीन के घरवाले कुछ परिचितों को लेकर संजीव चोहान के घर पहुँचे ये करीब चार मेहने पहले की बात है एक ही गाव का होने की वज़े से साधी होना संबव था इसलिए सब ने यही कहा कि दोनों के घरवाले अपने अपने बच्चों को समझाए कहा जाता है कि अपने घरवालों की इज़्जत को देखते वे आरजू ने नवीन से बात करनी बंद कर दी थी उसने उससे दूरिया बना ली थी इसके बाद उसने अपना पूरा ध्यान पढ़ाई पर लगा दिया था कल्पनाओं की दुनिया में नाम कमाने के लिए उसने किंग्स्वे कैंप इस्तित एक इस्टिट्यूट में एनिमेशन के कोर्स में दाखिला भी ले लिया था कॉलेश से लोटने के बाद वो एनिमेशन सीखने जाती थी आरजू और नवीन भले ही घर वालों के दबाओं में एक दूसरे से दूरी बनाए हुए थे लेकिन पुरानी यादों को घूलना इतना आसान नहीं था जब कभी वे घर पर एकांत में होते तो उनकी पुरानी यादे दिमाग में भूमने लगती थी वे यादे उन्हें फिर से मिलने के लिए उकसा रही थी नतीजा ये हुआ कि दोनों ही खुद पर नियंतर नहीं रख पाए और फोन पर बाते ही नहीं करने रगे बलकि मिलने भी लगे अब आरजू नवीन पर साधी का दबाओं बनाने लगी मगर नवीन कोई न कोई भाना बना कर उसे टालता रहा पंचायत के पैसले के बाद नवीन दक्षणी पस्चिमी दिल्ली के नागल देवल में अपनी बहन के घर रहने लग गया वहीं से वो आरजू से पून पर बात करके निश्चित जगह पर उससे मिल लेता जबकी घरवाले सोच रहे थे कि बच्चों ने संबंद हतम कर लिये है इस बेच नवीन के घरवालों ने दिल्ली के द्वार का सेक्टर पाच इस्टेप विश्वास नगर की एक लड़की से उसकी साधी तै कर दी इतना ही नहीं पाच प्रवरी दोजार सोला को साधी की तारिक भी निश्चित कर दी ये वत आरजू को पता चली तो गो नवीन पर बहुत माराज हुई उसने उसे धमकी दी मैं किसी और से तुमारी साभी कताई नहीं होने दूंगी आरजू की इस धमकी से नवीन डर गया आरजू की धमकी वाली बात नवीन के घरवालों को पता चली तो वे भी परिसान हो उठे उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि इस बला से कैसे छुटकारा पाया जाए जैसे जैसे नवीन की साधी की तारीक नज़्रीक आ रही थी उनकी चिंता बढ़ती जा रही थी नवीन को इस बात का डरता कि वो उसकी साधी में पहुँचकर लड़की वालों के यहां कोई बवंडर ना खड़ा कर दे अब आरजू उसके लिए मुसीबत बन गई थी तमाम रिष्टेदारों और प्रीच्चतों को वो साधी के कार दे चुका था बाकी बचे लोगों को दो फरवरी को उसे कार बाटने और दोपहर को नांगल देवत से अपनी बहन को लाने जाना था उसी दिन उसकी आरजू से बात हुई तो उसने उस पर साधी का दबाव ही नहीं डाला बलकी धंकी भी दी उसकी धंकी से परेशा नवीन ने उसी समय आरजू से हमेशा के लिए छुटकारा पाने का फैसला कर लिया दो फरवरी को आरजू अपने नियस समय पर कॉलेज चली गई उसी दौरार उसकी नवीन से बात हुई तो उसने नौ साधे नौ बजे उससे कॉलेज के गेट पर मिलने को कहा पहला पीरेड अटेंड करने के बाद आरजू कॉलेज के गेट पर इंतजार कर रहे अपने प्रेमी नवीन के पास पहुँच गई आरजू को अपनी कार में बैठा कर नवीन करूल बार धोलकुआ से मुन्री का होते वे देवली गाव पहुचा वहाँ पर नवीन के बुआ रहती थी कार को सड़त पर खड़ी करके वो अकेला ही बुआ के यहां कार्ड देने गया आरजू बार बार उससे ये कह रही थी कि तुम साधी के कार्ड बारतो रहे हो लेकिन मैं ये साधी उने नहीं दूँगी नवीन ने तो कुछ और ही सोच रखा था इसलिए उसकी दमकी को भी उसने गंवीरता से नहीं लिया साधे बारा बजे वो देवली से निकला दोपहर तक उसे अपनी बहन के घर जाना था साधे बारा उसे देवली में ही बज गए थे बहन के यहाँ पहुचने में उसे दो घंटे और लगने थी इसी दिये वो कार को तीजी से चलाते वे तैनिक फार्म, साकेत और महरोली होते वे वसंद्खुंच पहुचा वहाँ बाजार में बिकानेर की दुकान पर उसने आरजू को गोलगप्पे खिलाए सवत दो बजे वो बहन के गाउन के लिए निकला इस बिच आरजू साधी की बात को लेकर उससे बहस करती रही आरजू अकसर दो पहर दो बजे तक घर आ जाती थी लेकिन जब कभी उसे आखिरी पिरियड अटेंड करना होता था तो घर आने में उसे चार बज जाते थे लेकिन जब उस दिन वो चार बजे तक घर नहीं लोटी तो उसकी मा कवीता ने उसे फोन किया कि इस समय वो कहा है और कब तक घर आईगी लेकिन उसका फोन बंद था कई बर फोन करने पर भी बात नहीं हो सकी तो वो परिशान हो उठी कि पता रही आर्जु ने फोन क्यों बंद कर दिया है आर्जु के पिता संजीव चोहान उस समय घर पर ही थे पत्नी को परिशान देखकर उन्होंने पूछा क्या बात है क्यों परिशान हो रही हो आर्जु अभी तक कॉलेज से नहीं आई है उसका फोन मिलाया तो वो भी बंद है कवीता ने कहा हो सकता है फोन की बैटरी डिस्चार्ज हो गई हो तुम परिशान मत हो वो बच्ची नहीं है जो तुम उसकी इतनी चिंता कर रही हो संजीब चोहान ने पत्नी को समझाया एक घंटा और बीट गया पर आर्जु घर नहीं आई मा ने फिर फोन किया इस बार भी उसका फोन बंद मिला उन्होंने ये बात पत्नी को बताई तो उन्होंने भी अपनी फोन से उसे फोन किया उन्हें भी फोन बंद मिला अब वो भी परिसान हो गए आरजू की एक सहेली सिमरन का फोन नंबर कवीता चोहन के पास था उन्होंने सिमरन को फोन किया तो उसने कहा आंटी आज मैं कॉलेज नहीं गई इसलिए मुझे कुछ नहीं पता इसके बाद आरजू की दूसरी सहेली राधिका को फोन करके आरजू के बारे में पूछा गया तो पता चला कि वो भी उस दिन छुटी पर थी जैसे जैसे अंधेरा बढ़ता जा रहा था चोहान दंपती की चिंता बढ़ती जा रही थी जवान बेटी का मामला था इसलिए वो जादा सोर सराबा भी नहीं करना च बजरती है इस बात को संजीव चोहान और उनकी पत्नी कविता से ज़्यादा और पून महसूस कर सकता था बेटी को इदर उदर तलास्ते तलास्ते राद के ग्यारा बज गए पर उसके बारे में कहीं से कोई जानकारी नहीं मिली राज साड़े ग्यारा बजे संजीव पत्न जानने की आसंका हो जवान लड़की के गायव होने पर ज़्यादातर लोग यहीं सोचते हैं कि वो अपने प्रेमी के साथ भाग गई होगी या फिर उसके साथ कोई अनोनी घट्ना घट गई होगी इसलिए आरद्यू के गायव होने के मामले में भी थाना परभारी ने यही सोचा कि वो अपने किसी बॉइफ्रेंड के साथ कहीं चली गई होगी दो चार दिनों में घुम घाम कर खुदी घर वापस आ जाएगी उन्होंने बातों ही बातों में संजीव चोहान से जानना भी चाहा कि उसके किसी लड़के से दोस्ती तो नहीं थी संजीव चोहान ने इसके लिए मना कर दिया संजीव चोहान की पहरी देकर उन्होंने कहा कि वो परिसान ना हो उनकी बेटी जल्द ही घर आ जाएगी पुलिस को बेटी की गुमशूदगी की सुचना देने के बाद चोहान दंबत्ती घर लोटाए रामोतार यादव ने ये मामला सब इस्पेक में चोहान दंबत्ती की नींद आखों से उड़ चुकी थी उनकी अलावा उनकी बेटी पायल और बेटा कृष्णा भी परिसान था सवेरा होते ही संजीव चोहान बेटी की तलास में निकल पड़े पहले वो लक्ष्मिबाई कॉलेज गए जहां आर्जू पढ़ती थी वो आने की पुश्टी होने पर प्रिंसिपल ने उन प्रोफेसरों को बुल वाया जो पहले और दूसरे पीरेड में आरजू को पढ़ाती थी उन्होंने बताया कि आर्जू ने केवल पहला पिरेड अटेंड किया था अब सवाल ये था कि पहला पिरेड अटेंड करके वो कहा चली गई, संजीव चोहान ने आरजू के साथ पढ़ने वाली कुछ लड़कियों से बात की, तो दो लड़कियों ने बताया कि आरजू से मिलने अक्सर नविन खतरी आता रहता था, कल भी वो अपनी कार लेकर आया था, संजीव चोहान के घर से करीब 1.500 मिटर दूर रहने व वजे से दोनों के घरवाले तयार नहीं थे, करीब 4 महीने पहले संजीव के घर पंचायत हुई थी, जिसमें नविन के घरवाले भी आये थे, पंचायत में तहे हुआ था कि आज के बाद दोनों बच्चे आपस में नहीं मिलेंगे, और दोनों के ही घरवाले अपने अपने संजीव चोहान ने अपने नाते रिष्टेदारों तब को बेटी के बारे में नहीं बताया था वो खुदी उसे ढूंड रहे थे कॉलेज से उन्हें नविन खतरी के बारे में जो जानकारी मिली थी अगर वो उसके बारे में उससे पूछते तो बात महले में फैल सकती थी इसी दिये उन्होंने उससे या उसके घरवालों से बात करना उचित नहीं समझा पीन फरवरी को भी वो बेटी को तरास्ते रहे लेकिन कहीं से भी उसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिली शोहान परिवार दर्द को जितना दवाने की कुशिस कर रहा था वो उतना ही बढ़ता जा रहा था अब उन्होंने बात को ज़्यादा दवाना उचे तही समझा और परिवार वालों को बेटी के गायव होने के बारे में बता दिया उन्होंने ये भी बता दिया कि कॉलेज की लड़कियों से पता चला है कि आर्जू कॉलेज से नविन खत्री के साथ कार से गई थी नविन की साधी तै हो चुकी थी और अगले दिन यानी पाच फर्वरी को उसकी साधी थी परिवार वालों की सला पर कवीता चौहान ने बेटी के बारे में पता करने के लिए नविन के बड़े भाई संदीब खत्री को पोन किया पोल संदीप की बहन ने उठाया कवीता ने कहा कि उन्हें नवीन से बात करनी है तो उसने कहा नवीन तो साधी की तैयारी में लगा है आप चाहे तो मम्मी पापा से बात कर रे कराओ कवीता ने कहा लो संदीप भाईया आगए आप उनी से बात कर रे नवीन की बहन ने कहा द अगर वो लोग नहीं बताते तो मैं पुलीसिया कारवाई करूंगी। कवीता ने कहा, अंटी मैं इस बारे में S.H.O. से बात करके आरजू को खोजने की कोशिस करता हूँ। संदीप ने बरोसा दिलाया। संदीप ने आरजू को ढूंडने की बात कवीता से कहतो दी लेकिन उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो उसे कहा ढूंडे। जब उसकी समझ में कुछ नहीं आया, तो वो दादी के साथ संदीप चोहान के बड़े भाई राजपार के घर पहुँचा। उसने कहा कि कवीता अंटी उस पर आरजू को खोजने का दबाव डाल रही है। आखिर वो उसे कहा ढूंडे। राजपार के पत्नी के भतिजे की नारायना में साधी थी। वो पत्नी के साथ साधी में जाने की तयारी कर रहे थे। इसलिए उन्होंने कहा कि वो इस बारे में साधी से लोटने के बाद ही कुछ करेंगे। संदीप घर लोट आया, संजीप चहान और उनकी पत्नी कविता का बेटी की चिंता में रो रोकर बुरा हाल था, संदीप से बात किये उन्हें कई घंटे हो चुके थे, उधर से उनके पास कोई फोन नहीं आया था, आखिर उन्होंने ही फिर से संदीप को पोन किया, संदीप क क्या हुआ, अभी तद तुमने आर्जू के बारे में कुछ नहीं बताया, आंटी मैं उसे कहा ढूंडू, हम राजपाल अंकल के पास गए थे, वो साधी में जा रहे थे, उनके लोटने के बाद ही बात करेंगे, संदीप ने कहा, मगर तुमने तो कहा था कि एसेच्चों से बात करके आर्जू को ढूंडोगे, कवीता ने कहा, आंटी कर हमारे यहां साधी है बताओ, मैं उसे कहा से लाओं, देखो मैं इस बात भी गारेंटी देती हूँ, कि मेरी बेटी घर आ जाएगी, तो मैं साधी में कोई अर्चन नहीं डालूँगी, उन्होंने कहा, संदीप हो गए, मेरी बच्ची घर नहीं आई, दुखी तो हम भी है, हमने रविन को इतना टाइट कर दिया था, कि वो तीन महीने से अपनी बेहन के घर है, वही पर वो अपना काम भी कर रहा है, यहां आता भी नहीं, अब ये उस बच्ची को कहा से लाए, राज रानी ने कहा, संदीप ने भी कहा था, कि अपनी इजद के लिए, वो कुछ भी करेगा, कवीदा ने कहा, कह दिया होगा, तो वो गारंटी थोड़े ही लेगा, वो माचिस के डिब्बी तो है नहीं, जो निकाल कर दे दे, लड़की की जो फ्रेंड है, उनसे ही पूछ लो, ये भी तो हो कि तुमारी रिष्टदारी में जहां साधी हो रही है, वो वही पहुँच जाए, सांती रखो, सब ठीक हो जाएगा, मैंने सांती ही तो रखी है, मैंने पुलिस के पास अभी नवीन का नाम तक नहीं दिखवाया है, मुझे मेरी बेटी दिलवा दो, मैं बहुत सयोग करूं मेरी बेटी तुमारी साधी में कोई अर्चन नहीं डालेगी, कहते कहते कविता रो पड़ी, अगले दिन नवीन की साधी थी, कविता ने सोचा कि हो सकता है साधी के बाद वो बेटी को ढूनने में मदद करे, इसलिए उन्होंने एक दिन और चुप रहना ठीक समझा, छै फ खतरी के खिलाब बेटी के किड्नैप की रिपोर्ट दर्ज करा दी, अपरन की रिपोर्ट दर्ज होते ही पुलिस कारवाई तेज हो गई, डीसीपी विजे सिंग ने एसीपी की निर्ततों में एक टीम बनाई, रिपोर्ट नाम जत्ती इसलिए पुलिस टीम गाउ इसलिए गोवा से लोटने के बाद ही उससे आरजू के बारे में पूछताज की जा सकती थी, इस पीछ पुलिस ने आरजू और नवीन खतरी के मोबाईल नंबरों की कॉल रिकॉर्ड सिंकल वा लिये थे, उस दिन रात दस बजे के करीब पुलिस टीम को खबर मिली कि नवी पुलिस को देखते ही उसने भागने की कोशिस की, लेकिन बस के दोनों दरवाजों पर पुलिस के तैनात होने की वजे से उसकी कोशिस सफल नहीं हो सकी, उसे हिरासत में लेकर पुलिस टीम ठाने ले आई, आरजू के बारे में पूछने पर उसने कहा, चार महीने पहले अब तो मेरी साधी भी हो चुकी है, उस दिन वो कॉलेज से कहा गई, मुझे नहीं पता, लेकिन कॉलेज की गेट पर लगे CCTV कैमरे के रिकॉर्डिंग में आरजू तुमारे सा जाती दिखाई दी है, इस्पेक्टर सुदीर ने कहा, नहीं सर ऐसा नहीं हो सकता, मैं तो उस सुबे से ही अपने साधी के कार्ड बाट रहा था, नवीन और आरजू के नमबरों की कॉर्ड डिटेल से पता चला, कि 2 फरवरी 2016 को सुबे 9 से 9 बजे के बीट उसकी आरजू से बात हुई थी, उस समय उसके फोन की लोकेशन भी लक्ष्मी भाई कॉलेज के आसपास थी, इ पुरिस समय लास उसके घर में ही पड़ी है, पुरिस को हैरानी इस बात की थी कि साधी वाले घर में 5 दिनों से लास कैसे पड़ी है, पुरिस उसे लेकर उसके घर पहुची तो मकान में कमरों और कीचन के बीच वेंटिलेशन के लिए कुछ खाली जगा चूटी थी, उसी खाली जगम में पानी के पाइप लगे थे, उसे साफ्ट कहते हैं, उसी साफ्ट में उसने आर्धू की लास शिपाका रखी थी, जिसे उसने बरामत करा दी, घर से आर्धू की लास बरामत होने पर नवीन के घर वाले भी हैरान रह गए, आर्धू की लास बरामत होने की जानक कई दिनों पहले की गई थी लास्ट से दुर्गंद भी आ रही थी उसके गले में उस समय भी एक दुपट्टा लिप्टा हुआ था थाने का महून गमगीन हो गया था पुलिस अधिकारियों ने पिरित प्रक्ष को आस्वासन दिया कि नविन के अलावा इस केस में जो भी दोसी पाए जाएंगे उनके खिलाब भी कारवाई की जाएगी किसी तरह समझा भुजागर पुलिस ने उन्हें सांत किया इसके बाद उन्होंने लास्ट को पोश्ट मटम के लिए अस्पताल भिजवा दिया साथ फरवरी को पुलिस ने नविन खतरी को कोट पे पेस करके तीन दिनों की पुलिस रिमांड पर ले लिया रिमांड अवदी में नविन खतरी से विश्टार से पूश्टाज की गई तो आरजू चौदरी की हत्या की रोंगटे खड़े कर देनी वाली प्रेम, धुका और छुटकारे की जो कहानी सामने आई वो कुछ इस परकार से निकली नविन खतरी ने पुलिस को बताया कि नांगल दिवत गाहों से पहले किंद्रे विद्याले के पाग सुनसान चड़क पर उसने कार रोग दी थी आरजू उससे बार-बार धंकी दे रही थी नविन बहत गुस्से में था उसने आरजू के गले में पड़ी चुन्नी के दोनों सेरे पकड़ कर कस दिये थे कुछी देर में उसकी मौत हो गई गला दबाते समय आरजू की नाक और मूँ से थोड़ा खून भी निकला साथ ही उसका यूरीन भी निकल लया था आरजू के मरते ही नविन के हाथ पेर फूल गए नाक और मूँ से निकले खून को आरजू के बैक से पूचा आरजु के पास दो मोबाईल फोन भी थे उसने दोनों के सिमकार निकाल लिये इसके बाद उसकी लाक कार की डिक्की में डाल दी कार की अगली सीट पर निकले उसके यूरीन को उसने पहले अकबार से फिर बोतल के पानी से साफ किया बेहन के यहाँ पहुचने में उसे देर हो चुकी थी वो बेहन के यहाँ पहुचा तो बेहन अपने दोनों बच्चों के साथ तैयार बैठी हुई थी फटाफट उन्हें गारी में बैठा कर अपने घर ले आया हत्या करने के बाद भी वो बहन से सामने रूप से बाते करता आया था चूपी कार में लास थी इसलिए उसने उसकी चाबी अपने पास ही रखी उसके दिमाग में एकी बात घूम रही थी कि वो लास को ठीकाने कहा और कैसे लगाए नवीन का जो मकान बना हुआ था उसके ग्राउन फ्लोर पर पारकिंग है पहली मंजिल पर वो खुद रहता है दूसरी मंजिल पर उसके माता पिता और दादी रहती है और तीसरे फ्लोर पर उसका बड़ा भाई संदीप पतनी के साथ रहता है दो फरवरी को नवीन की साधी का देज का सामान आया था वो सारा सामान ग्राउंड फ्लोर पर ही रखा हुआ था पाँच फ्लोरी को उसकी बारा जानी थी घरवानों ने रात को देज का सामान कमरे में सेट कर दिया था इसके बाद सभी अपने अपने कमरों में जाकर सो गए लेकिन नवीन को नीन रही आ रही थी वो लास को ठीकाने लगाने के बारे में ही सोच रहा था उसके मकान की रसोई और अन्य कमरों की वेंटिलेशन के लिए कुछ खाली जगा छोड़ी गई थी इससे साफ्ट कहते हैं लास शिपाने के लिए नवीन को वही जगा ठीक लगी सुबह करीब पाच बजे नवीन उठा और अपनी कार की डिक्की से आरजू की लास दिकाल कर साफ्ट में डाल दी लास के उपर उसने एक वालिथिन डाल दी अपने ही घर में लास को ठिकाने लगा कर नवीन को थोड़ा तसली हुई अगले दिन वो आरजू का पॉकेट पर्स मोबाइल फोन हैदरपुन बाइपास के नजदीक गहरे नाले में फैक आया उदर आरजू के माबाप को जब पता चला कि दो फरवरी को उनकी बेटी नवीन के साथ ही गई थी तो कविता चोहान ने नवीन के भाई संदीप से बात की कविता के दबाव पर संदीप और उसके पिता ने नवीन से बात की तो उसने बताया कि उसने आरजू की हत्या कर दी है और उसकी लास को जंगल में फैक आया है उसने ये नहीं बताया कि लास घर के साफ्ट में रखी है कार में हत्या का सबूत ना रह जाए इसके लिए उसकी दुराई होनी जरूरी थी दिल्ली के पितमपुरा गाउं में नवीन के रिष्टे के मामा कृष्ण रहते थे संदीप ने फोन करके आरजु की हत्या करने वाली बात उन्हें बताई तो उन्होंने तसली दी की चिंता ना करे आगे का काम वो देख लेगा पास फ्रवरी को नवीन के भात भरने की रसम पूरी करने के लिए कृष्ण राजपुरा गाउं पहुँचा तो वो अपने साथ अपने गाउं के ही नवीन को भी साथ लाया था वो उनका नज़्दी की था भाद भरने की रसंप के बाद कृष्ण और नवीन उसकी कार पीतम पुरा ले गए इसी चक्कर में वे उसकी बारात में नहीं गए पीतम पुरा में उन्होंने कार की अंदर भार अच्छी तरह सफाई करा दी 6 फर्वरी को कार संदीप के घर पहुचा दी साफ्ट में रखी लास की बद्बू घर में फैलने लगी तो नवीन थोड़ी थोड़ी देर में परफ्यून छिड़क देता था परफ्यून की बोतल खतम हो गई तो वो बाजार से टेज सुगंद वाले परफ्यून की दो दर्जन बोतले खरीद रहाया जिन में से वो 17 बोतले छिड़क चुका था महमान और घर वाले यही समझ रहे थे कि नवीन ये सब साधी की खुशी में कर रहा है सच्चाई तो तब सामनी आई जब पुलिस ने घर से आर्द्यू की लास बरामत की नवीन खत्री ने अपनी नई नवेडी दुरन के साथ हनीमून के लिए गोवा जाने का प्रोग्राम बनाया था उसकी 6 फरवरी की साम को दिल्ली से गोवा की फ्राइड थी लेकिन वहाँ उसके पहुचने से पहले ही उसकी फ्रैड चली गई तो निरास होकर वो घर लोटाया इसके बद किसी काम से वो आजातपूर गया था राद दस बजे वो वहाँ से बस से मॉडलर टाउन के लिए लोट रहा था तब ही पुलिस ने उसे गिरफतार कर लिया नवीन खत्री से पूश्टाज के बाद पुलिस 12 फरवरी को नवीन खत्री के पिता राजकुमार भाई संडीप खत्री और इस्ते के मामा कृष्ण और नवीन को धारा 201, 202 और 202 के तैद गिरफतार कर लिया लेकिन सदी को जमानत मिल गई थी क्योंकि इन चारों के उपर पुलिस ते जमानती धाराये लगाई थी जबकि नवीन खत्री को म्याई खिरफत में बेज दिया गया था नवीन खत्री के पिता राजकुमार हाली में जेल से पेरूल पर भार आया था उसने सन 2005 में गाउं के ही अजय का मामूली सी बात पर कतल कर दिया था हत्या के इस मामले में उसके परिवार के 6 सदस्य जेल में थे फिलहाल प्रेमिका की हत्या करने वाले नवीन खत्री की जमानत नहीं हुई थी केस की जाज इस्पेक्टर सुधीर कुमार कर रहे थे दोस्तों आप अगर चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ कमेंट बॉक्स में इस कहानी के बारे में अपने विचार जरूर लिखिएगा मिलता हूँ एक नई कहानी के साथ तब तक के लिए अपना ख्यार रखिएगा धन्यवाद